लें जनाब, एक नई streamlit की ऐप जिसके अंदर आप अपनी पीडीएफ, डॉक्स या किसी भी किस्म की फ़ाइल के साथ चैट कर सकते हैं using your own PC locally. और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि जब आप इस ऐप को डेवलप कर रहे होते हैं तो less than hundred lines of codes के अंदर आप सारा काम कर सकते हैं। आप किसी भी किस्म की फ़ाइल को इस ऐप के अंदर अपलोड करेंगे and then you can ask your app कि मेरा ये क्वेश्चन है, मुझे पूछ के बताओ कि इस पीडीएफ में ये चीज़ मौजूद है कि नहीं। और इस टास्क के लिए हम ओपन ai की एपीआई यूज़ करने वाले हैं, जो मैंने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी आपको बता दिया कैसे आप उसे बना सकते हैं। और समटाइम्स आपका फाइव डॉलर का क्रेडिट जो है उसमें ख़त्म हो जाता है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि क्रेडिट कार्ड नया पे या सादा पे का अकाउंट बनाएं पाकिस्तान के अंदर और इनके क्रेडिट कार्ड को वहाँ पे अटैच कर लें, क्योंकि दस डॉलर का मतलब यह है कि एक हज़ार रुपया, एक हज़ार रुपया आप खर्चेंगे, दस डॉलर नहीं दो हज़ार या तीन हज़ार रुपया बनता है, जितना भी बनता है। तो ये तकरीबन दो से तीन माह आपके लिए प्रैक्टिस के लिए बहुत होगा एपीआई कीज़ को यूज़ करने के लिए। सो I would recommend कि आप उसको यूज़ करें। अब हम चलते हैं और इस कोड को देखते हैं कि किस तरीके से ये सारे का सारा कोड लिखा जाता है और आप प्रॉम्प्टिंग के थ्रू इसको किस तरीके से ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं। Let's begin. और अगर आपने इस स्ट्रीम को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया या इस चैनल को आप फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन के अंदर सारे के सारे कोर्स की पूरी डिटेल हमने प्रोवाइड की हुई है। Please visit our website W W W codanics dot com slash courses. आपके सामने हाजिर है जी हमारा आज का ट्यूटोरियल। स्क्रीन आपको नज़र आ रही है यहाँ पे और इस स्क्रीन के ऊपर आज हम काम करने वाले हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो मैं ऐप नंबर सेवन बनाने लगा हूँ यहाँ पे, ठीक है। बाय the way ये जितनी पिछली ऐप्स हैं ये ऑलरेडी हमारे पिछले लेक्चर्स के अंदर मौजूद हैं। वो लेक्चर सारे के सारे कहाँ पे मौजूद हैं, अगर आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे codanics डॉट कॉम पे तो कोर्सेज़ के अंदर आप जाएंगे। कोर्सेज़ के अंदर जाके आप हमारे लेक्चर्स को ये six months of AI and data science के अंदर एक्सप्लोर कर सकते हैं, ठीक है। और इस पूरे कोर्स के अंदर यहाँ पे हमने सारे के सारा मटेरियल जो अपलोड किया हुआ है डे वन फोर्टी फोर से लेकर वन फिफ्टी वन तक। मिसाल के तौर पे जो आने वाले भी हमारे लेक्चर हैं वो सारे के सारे हम यहीं पे अपलोड करते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, तो please explore these things as well. अब हम आज की ऐप की तरफ जाते हैं। यहाँ पे हम एक नई ऐप बनाएंगे और ये वाला जो कोड है आपके पास अवेलेबल है गिटहब के अंदर। तो इस ऐप का नाम है आस्क the documents, ठीक है, आस्क the documents, ठीक है, चैट पीडीएफ या चैट विद डॉक्यूमेंट्स इस ऐप का नाम है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं मेन डॉट पाई, ऐप का नाम मैंने मेन डॉट पाई रखा है और अब हम इस पे कोड करेंगे अपनी ऐप को। और कोड करते वक्त एक बात का ख्याल रखिएगा कि जब आप coding कर रहे होते हैं तो आपको कुछ चीज़ें जो है वो माइंड में रखनी होती हैं। मैं यहाँ पे वन टू वन coding नहीं करूँगा, मैं कॉपी पेस्ट करूँगा डिफरेंट कोड्स को, क्योंकि कोड मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। अब यहाँ पे मैंने एक तरीकाकार बताया अपनी पिछली वीडियो के अंदर कि आपने जो streamlit का एनवायरनमेंट बनाया होता है उस पर क्लिक करें। अगर ये लाइब्रेरीज़ आपके पास इंस्टॉल ना हो then you have to install these libraries. और इनको इंस्टॉल करने के लिए आप अपना टर्मिनल ओपन करेंगे।
Mamba activate streamlit underscore E N V. मैं अपना streamlit का एनवायरनमेंट ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। And now I have to install these things. Install D O C X to T X T docs to text and pyperclip, ठीक है। इन दो लाइब्रेरीज़ को मैं इंस्टॉल करता हूँ क्योंकि मेरे पास ये यहाँ पे इस तरीके से शो कर रही थी, दैट मीन्स कि ये दोनों लाइब्रेरीज़ मेरे पास इंस्टॉल नहीं है। And these kind of things show you automatically कि there is something wrong in these two libraries. तो मेरे पास ये दोनों इंस्टॉल हो चुकी हैं। मैं अब दोबारा से अपने streamlit के एनवायरनमेंट को सिलेक्ट करता हूँ यहाँ से, and if it's working fine then you will see like this. तो मेरे पास जो streamlit की लाइब्रेरी है उसे इंस्टॉल करना है, पाई टू पी डी एफ को करना है जो मैंने पहले से की है, आई ओ को हमने इंपोर्ट कर लिया, ओपन ai को इंस्टॉल करना है which I have done already. यहाँ पे हम डॉक्स टू टेक्स्ट को इंस्टॉल करेंगे, पाइपर क्लिप को इंस्टॉल करेंगे एंड ओ एस को। तो ये हमारे पास लाइब्रेरीज जो हैं ये अवेलेबल होनी चाहिए। <coughs> इसके बाद अगला काम हमने क्या करना है, हमने अपनी ए पी आई की को सेट करना है, ठीक है। और यहाँ पे, अ, लेफ़्ट साइड पे हम अपनी ऐप के अंदर पूछेंगे कि ये वाली ए पी आई की आप इंसर्ट करें, ठीक है। So that's why I have written down here open A I A P I key, और ये ए पी आई की जो है बेसिकली आपकी साइड बार के ऊपर आप यूज़र से पूछेंगे। अगर आप इस ए पी आई को, if you want to add your A P I inside the app, तो आप क्या करते हैं बेसिकली आप अपनी ए पी आई को एक नई फाइल के अंदर, सीक्रेट टोमल फाइल के अंदर प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे फोल्डर बनाया सेवन नंबर के अंदर मेन डॉट पाई है, मैं इसी के अंदर डॉट streamlit का एक फोल्डर बनाऊंगा और इस streamlit के फोल्डर के अंदर मैं secret, secrets dot T O M L की एक फ़ाइल बनाऊंगा, ठीक है। So I can write down my A P I key here. तो जब भी मैं उसे यूज़ करना चाहूँ then I can write down that A P I key. So मैं यहाँ पे कहता हूँ write A P I key from open A I. So आप ओपन ai के थ्रू ए पी आई की को अपनी को यहाँ पे टोमल फाइल के अंदर, आ, कर सकते हैं। और उसके लिए आप क्या करेंगे, ए पी आई की इस तरीके से लिख के और यहाँ पे आप उसको फिर योर ए पी आई की के तौर पे ऐड कर देते हैं। ये मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी आपको बताया है किस तरीके से आप सीक्रेट्स की फ़ाइल बनाते हैं। So this is how I am going to copy the A P I key from there. So यहाँ पे मैं अपनी ए पी आई की की एक टेम्पलेट फाइल रख देता हूँ और ये ए पी आई की मैंने ख़ुद से बनाई है। सो ये मेरी अपनी ए पी आई की है, आई कैन शो यू। आप ओपन ai के प्लेटफॉर्म पे जाते हैं, यहाँ पे अपना कार्ड वगैरह ऐड करेंगे, then it will give you some kind of A P I. तो मेरे पास इस वक्त जो ए पी आई यूज़ हुई है वो मैं सारी आपको बता देता हूँ। मैंने दस डॉलर आज से कोई तीन माह पहले किए थे, स्टिल इट्स वर्किंग फाइन। तो मेरे, मेरे पास अभी भी तकरीबन मंथली स्टेपेंड जो है वो इतना थोड़ा सा आ रहा है। सो दस डॉलर अभी तक भी मेरे, अ, सारे के सारे नहीं लगे। So it's very cheap for you. तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ जनाब ask the Docs, ask the docs app, इसके लिए मैंने इसको बनाया एपीआई की को। जैसे मैं इसे बनाता हूँ, I can create that from here and I can copy this API key, put that back here. ये बिल्कुल प्राइवेट की होती है और जैसे मैंने पहले भी बताया कि जब मैं एपीआई की अपनी को यहाँ पे रखता हूँ, मैं उसे फिर डिलीट कर देता हूँ ट्यूटोरियल्स के बाद, ताकि कोई और इसे यूज़ ना कर सके। सो अगर मेरे पास ऑलरेडी एपीआई की मौजूद है, so I can write down that open, uh, <clears throat> यहाँ पे हम एपीआई की को अपनी को ऐड कर देंगे बाद में, सो इफ़ आई नीड, लेकिन अभी के लिए मुझे कोई इशू नहीं है, I can go like this. अगला हमने फंक्शन, मैं इसको बाद में लिखूंगा, अगला हमने फंक्शन ये बनाया है, we will define a function to extract text from PDF file. तो जब भी कोई बंदा पीडीएफ फाइल ऐड करेगा तो हम उससे टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट करेंगे यूजिंग दिस फंक्शन। और इस फंक्शन के अंदर पाई टू पीडीएफ और पीडीएफ रीडर को हम ऐड कर रहे हैं। जो भी पीडीएफ फाइल अपलोड होगी उसको ये रीड करेगा, उसमें से टेक्स्ट निकालेगा, ईच पेज नंबर से वो टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट करेगा and then it at the end it will extract the text. तो ये फंक्शन सिर्फ पीडीएफ फाइल से एक्सट्रैक्ट करने के लिए, टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमने लगा दिया। अब सेम काम क्योंकि हमने, आ, एक और फंक्शन डिज़ाइन करना है यहाँ पे, ये क्या करेगा, ये बेसिकली हमारा अगला काम करेगा which is function to list PDF files in a directory. अगर आपके पास एक डायरेक्टरी है, आप वहाँ से पीडीएफ फाइल्स को लिस्ट भी कर सकते हैं and then you can actually run this extraction program, और आप उन पूरी की पूरी पीडीएफ के ऊपर अपना ये वाला पूरे का पूरा फंक्शन रन कर सकते हैं। So we have two functions now, एक जो है वो पीडीएफ फाइल को लिस्ट करता है, second one extract the text from PDF file. दो फंक्शंस हो गए। अब तीसरा फंक्शन हमने ये बनाना है that actually is this one. आप क्या करेंगे, we will define a function to generate questions from text using OpenAI's GPT-3, GPT-4, जो भी मॉडल हमने यूज़ करना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं गेट क्वेश्चंस फ्रॉम जीपीटी और यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे, प्रॉम्प्ट हम अपना देंगे कोई भी, ठीक है, और उसके रिस्पॉन्स के बेस पे हम यहाँ से कोई भी एक मॉडल यूज़ कर लेंगे। एंड, uh, अभी के लिए मैंने यहाँ पे टेक्स्ट दा विंची 003 लिखा है, but this is actually deprecated और हम इसको फिर चेंज कर लेंगे। यानी कि जो भी मैंने मॉडल यहाँ पे लिखना है, I can actually use that model and that model depends on this API keys जो मेरे पास मौजूद हैं। तो अगर मैं यूजेज की बात करूँ, यहाँ पे मेरा यूजेज, uh, क्राइटेरिया और ये स्टोरेज है, and I can actually see कि हमारे पास कितने किस्म का, uh, डिफरेंट किस्म की फाइन ट्यूनिंग और असिस्टेंट वगैरह यहाँ पे मौजूद है। अगर मैं डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करूँ, I can actually see a lot of things about this, uh, API references, और यहाँ पे हम इसको और भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं। बट सिंपली हमारे पास जो प्रोडक्ट हैं वो चैट जीपीटी की भी है, डॉली की भी है। तो अगर मैं चैट जीपीटी पे क्लिक करूँ, I can go directly on ChatGPT from the same page और मैं चैट जीपीटी को यूटिलाइज कर सकता हूँ। लेकिन I need a kind of, uh, API which works for me. So मैं यहाँ पे API keys पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, and here I have all the API keys. यहाँ पे अगर चेक करें तो ये मेरे पास इंफॉर्मेशन है। अगर मैं असिस्टेंस पे जाता हूँ then I will find another kind of page जहाँ पे इसकी इंफॉर्मेशन होगी। फाइन ट्यूनिंग करनी है तो I can also do the fine tuning. यहाँ से चेक करके मैं अपनी मर्ज़ी से अपनी फाइन ट्यूनिंग कर सकता हूँ। यूजेज की बात की जाए तो ये मेरे पास मंथली स्टिपेंड मेरा जितना भी यहाँ पे लगा है वो है, और जितना मैं यूज़ कर रहा हूँ एपीआई को वो है। सेटिंग पे जाएँ तो ये हमारे पास organization ID and then many other things which we shouldn't actually share with other people. So हमारे पास काफ़ी कुछ यहाँ पे मौजूद है। हेल्प की बात करें so I can ask here कि कौन सा हमारे पास जो मॉडल है, रिलीज नोट कौन कौन से हैं, how to access Sora, and there are many other question जो लोग फ्रीक्वेंटली पूछते हैं। So you have to explore this actually the the API page, ठीक है। अब यहाँ पे uh, आपने देखा कि हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन में अगर हम जाएँ, यहाँ पे मॉडल्स पे अगर मैं क्लिक करूँ so these are few models which I can use. तो G P T three point five turbo है, डाली है, टी टी एस है, विस्पर है, एम्बेडिंग्स है, मॉडरेशन है, जी पी टी बेस है, डेप्रिकेटेड मॉडल्स यहाँ पे मौजूद हैं। So I can actually check one of these models जो मैंने यूज़ करना है, अगर नहीं करना so I can utilize the other model. तो मुझे ये वाले नाम वहाँ पे लिखने होंगे, ठीक है। So these are the names which contains G P T four and G P T four turbo something, और अगर मैं उनको नहीं यूज़ करता, I was using the other model, so I had used these kind of GPT 3.5, Da Vinci or whatever I want to write there, ठीक है। So उन्होंने इसको रिप्लेस कर दिया using different models. Now ये जो मेरे पास है बेसिकली टर्बो है, GPT four turbo preview. I can maybe use this and add here. Let's see, यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ इसको और लेट्स सी कि अगर हमारे पास ये कंप्लीशन क्रिएशन जो है वो करता है ये वाला function. Otherwise we will see कौन सी चेंज हम और करेंगे। सो मॉडल्स जो हैं हमें एपीआई से निकालने पड़ते हैं और इंजन्स उनका बताने पड़ते हैं। यहाँ पे भी टेक्स्ट दा विंची है तो मैं यहाँ पे भी ये प्रीव्यू मॉडल को कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। और ये क्या कर रहा है, ये बेसिकली हमें function to generate answer to the question using OpenAI G P T four. अब हम जी पी टी फोर यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ए पी आई के पैसे मेरे पास हैं तो I can actually utilize that. और फिर हमारे पास ये लास्ट में एक फंक्शन है which can actually help us to generate और define the main function in Streamlit app. तो हमारे पास एक मेन फंक्शन हमने यहाँ पे बनाया जिसमें हम सबसे पहले टाइटल देंगे, ask questions from P D F documents in a folder. पूरे एक फोल्डर के अंदर हम अपने सारे के सारे पी डी एफ डॉक्यूमेंट रख के उस पर काम कर सकते हैं। Get the folder containing P D F files using folder input. तो यहाँ से हम पी डी एफ फोल्डर को फोल्डर इनपुट के थ्रू यहाँ से ग्रैब करेंगे और अगर उसके पास कोई भी फोल्डर के अंदर G P T file, sorry P D F files मौजूद हैं, इसको रीड करेंगे and then at the end we can ask the question using the function जो हमने ऊपर क्रिएट किए हैं। एट द एंड जब भी आप किसी फाइल को यहाँ पे रन करते हैं you can use this if Underscore underscore name underscore underscore equal to equal to main, then main को रन कर दें, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ये मेन फंक्शन जो है इसको हम रन करेंगे। इस मेन फंक्शन में टाइटल भी है, बाकी चीज़ें भी सारी की सारी इस मेन फंक्शन के अंदर ही मौजूद हैं, राइट। और यहाँ पे अब ये वाला पूरा का पूरा कोड हमने लिख दिया है। अब अपनी ऐप को चला के देखते हैं कि ये चलती है या नहीं चलती या कोई मसला करती है। So I will just run this command called streamlit run, और यहाँ पे मेन, बल्कि हमें इस फोल्डर के अंदर जाना है, सी डी हमारे पास है जी तेरह नंबर पे streamlit और ज़ीरो सात पे है आस्क द डॉक्यूमेंट। यहाँ पे हम streamlit रन, streamlit रन और साथ में लिखेंगे मेन डॉट पाई। मैं इसको रन करता हूँ। जैसे मैंने इसको रन किया, now we have our app running. Let's see, ये मेरे पास ऐप है जी, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, enter the folder path containing PDF files, वो यहाँ पे ऐड करेंगे, वो कोई भी फोल्डर पाथ हो सकता है। And then we can actually read our PDF from the folder. First thing is this one. Second one is कि हम यहाँ पे अपना ओपन ai की ए पी आई की देंगे पहले। तो जो ए पी आई की मैंने वहाँ से कॉपी की थी, मेरे पास जो थी, I can provide that one. यहाँ पे डायरेक्टली मैं एंटर दबाता हूँ, एंटर दबाते ही यहाँ पे मुझे वो पाथ देना पड़ेगा, ठीक है। So I can provide the path, और पाथ की बेस पे आप सारे के सारा फोल्डर रीड कर सकते हैं। अब आपको पता है कि यहाँ पे इसी एक फोल्डर के अंदर, आस्क द डॉक्यूमेंट के अंदर, अगर हम एक पीडीएफ का फोल्डर बनाएं, पीडीएफ अंडरस्कोर फाइल्स, और इसके अंदर अपनी पीडीएफ फाइल्स रखना स्टार्ट करें। So I am gonna do the do the same thing जो मैंने अभी आपको बताई, और इसके अंदर देखते हैं कि हम किस तरीके से पीडीएफ को ऐड कर सकते हैं। Let me see, I want to find out some PDF files और फिर उसको रीड करते हैं। लेट मी सी अगर मेरे पास पीडीएफ फाइल्स जो हैं वो एक से ज़्यादा पड़ी हुई हैं। तो ये तीन मेरे पास पीडीएफ फाइल पड़ी थी, मैंने इन पीडीएफ फाइल्स को पीडीएफ फोल्डर के अंदर रख दिया, ठीक है। And now I can check अगर ये पीडीएफ फाइल्स रीड कर सकता है। मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ अपनी ई जो अपनी ऐप है, यहाँ पे मैंने एपीआई की डाली and then I can provide a path. यहाँ पे मैं लिखता हूँ PDF files, enter, let's see क्या होता है। And uh, it's not reading the files or something is wrong. Let me see.
यहाँ पे मैं P D F underscore files slash let's see, यहाँ पे जी हमारे पास जो फोल्डर का नेम है ask the P D F document, इसके अंदर कोई फोल्डर ही नहीं बना, कहाँ गया? आ, हमने छः छठे नंबर में बना लिया है, तो हमें यहाँ पे उसे ड्रैग करना है। सही हो गया। तो we have now the folder called P D F underscore files here. Let's see, मैं दोबारा से इसे रिफ़्रेश करता हूँ, यहाँ पे अपनी फाइल्स ए पी आई की डालता हूँ, P D F underscore files enter किया मैंने। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास अब पी डी एफ फाइल्स जो हैं, मैंने ये पाथ दिया, इस पाथ में उसने कहा कि मैंने तीन पी डी एफ फाइल्स जो हैं वो फाइंड आउट की हैं। उसने बोला कि कौन सी सिलेक्ट करनी है आपने चैट करने के लिए, तो मैं यहाँ से ये वाली सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद उसने बोला API removed in version 1. You tried to access OpenAI completion, but this is no longer supported in OpenAI 1.1. See the README at this one. You can run OpenAI migrate to automatically upgrade your code base to, uh, to use the one-to-one interface. तो ये मेरे पास एक एरर आई है, ठीक है। मैं इसको कॉपी करता हूँ एरर को, वापस जाते हैं अपने कोड के अंदर और यहाँ पे मैं कंट्रोल आई करके, कमांड आई करके ये पूरी एरर देता हूँ। And let's see if GitHub Copilot can fix this thing. So something is deprecated already, and, uh, let's see हमारे पास ये क्या करती है पूरे कोड को पढ़ के। So it will take a little bit of time. ज़ाहिर बात है हमारे पास थोड़ा सा, uh, यहाँ पे इशू हो सकता है, but we can see how it works. अगर इसमें कोई इशू हुआ then we are not going to accept this. अभी मैंने इसको एक्सेप्ट कर लिया जस्ट फॉर द सेक कि ये सारा सही काम करेगा। इसको एक्सेप्ट करने के बाद मैं इसको रीरन करता हूँ, ऐप को रिफ़्रेश करता हूँ, एपीआई की एंटर करते हैं, यहाँ पे dot P D F underscore files मैंने ऐड की, ये हमारे पास फाइल आ गई, ये वाली फाइल आ गई। Still the problem is there. तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कंट्रोल ज़ी दबा देता हूँ एक दफ़ा, because I have to remove this fix. तो मैंने क्या किया, अब अपनी इस पूरे कोड को कॉपी किया। कोड को कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे चैट जीपीटी में आ गया। So I would ask ChatGPT 4 please correct the code based on the errors Here is the code and at the end I will provide the error. So I will just take this thing, copy, and here are the errors. So मैं यहाँ पे एंड पे एरर्स को पेस्ट कर दिया, उसके ऊपर मैंने कोड पेस्ट कर दिया। अब देखते हैं कि ये कितना टाइम लेता है एंड हाउ, uh, उन्होंने, uh, बताया कि हम किस तरीके से इसको चेंज कर सकते हैं। So to correct the code based on the error mention you will need to update the calls to OpenAI API to confirm the changes introduced in version 1.1 OpenAI Python package. ठीक है, सो अब वो बता रहे हैं कि कहाँ पे चेंज करनी है। So usually it happens in OpenAI completion के अंदर इज़ नो लॉन्गर सपोर्टेड। कहाँ पे नहीं सपोर्टेड है मैं आपको दिखा देता हूँ, just to be on the safe side. OpenAI जहाँ पे हमने कंप्लीशन यूज़ किया है this is no longer supported. ठीक है, तो ये दो जो कोड हैं ये नो लॉन्गर सपोर्टेड हैं। हम देखते हैं कि इसको किसके साथ इन्होंने रिप्लेस किया है। लेट्स सी, अब यहाँ पे उन्होंने ये कोड बताए हैं, चैट कंप्लीशन इसके बारे में यूज़ किया है and it's still working on the PDF files. So मैं यहाँ से कोड कॉपी करूँगा afterwards, if it works fine, let's see. तो, अ, ये एक तरीकाकार होता है अगर आपके पास एरर्स आ रही हों। I know it will take time, अगर मेरे पास एरर स्टिल आती हैं तो जब भी आपके पास कोई भी लाइब्रेरी अपडेट होती है you can actually work on these things. यहाँ तक क्लियर हो रहा है कि किस तरीके से आप एक प्रॉपर ऐप जो है उसे डेवलप कर सकते हैं। तो ये मेरे पास पूरा का पूरा कोड आ गया। I am just going to copy this code, select the other one और इसको मैं डिलीट करता हूँ, दूसरे को पेस्ट करता हूँ। मैंने पेस्ट किया and now I will see if the app is still running. देखते हैं जी अब जाके हमारे पास, सॉरी, अब हम दोबारा से अपनी ऐप को देखते हैं। यहाँ पे मैंने ए पी आई की डाली, यहाँ पे P D F underscore files का मैंने पूरा फोल्डर डाला। अब भी हमारे पास chat completion but this is no longer supported, अभी भी यही एरर आ रही है। So I will just copy this thing again, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि इफ़ आई री रन दिस, यहाँ पे इसको मैं कॉपी करूँ एंड देन दोबारा से इसको रन करते हैं। Now it might work better. ये हमारे पास इस तरीके से यहाँ पे चला, dot P D F underscore files forward slash enter, this is the error. So I can copy this. Copy करने के बाद यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करता हूँ। इसको मैं कहता हूँ कि भाई ये अभी भी एरर आ रही है। So hopefully it will help.
So this is one of the way. Second way is जो यहाँ पे बताया गया है कि हमें पिप इंस्टॉल ओपन ai को पॉइंट टू एट में कन्वर्ट करना है। इसकी वजह क्या हो सकती है? इसकी वजह यह है कि जो ये ऐप बनी है, this was working on the previous version of OpenAI. जो हमारे पास वर्जन है इस वक्त वो डिफरेंट है। So either we have to reduce down the OpenAI version या हमें अपने तरीके से इसको यूज़ करना होगा। So it totally up to us कि हम किस तरीके से इसको यूटिलाइज़ करते हैं और हमें किस तरीके से ओपन ai की ए पी आई वर्जन वगैरह को जो है हमने यूज़ करना है, ठीक है। So I mean it's totally up to us. तो मैं अगर यहाँ पे इसको, अ, कंट्रोल सी दबा के इसको बंद भी करता हूँ, यहाँ पे अगर मैं एरर से उठा के वही चीज़ ले आऊँ जो ओपन ai का पिप इंस्टॉल है, that can help us as well. मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, इसको एंटर करता हूँ। Now it will downgrade the OpenAI, ठीक है, डाउनग्रेड हो गई। Now if I rerun the app it should be working fine, ठीक है। सो हम देखते हैं अब हमारे पास अगर ये ऐप सही चल रही है कि नहीं चल रही। So, uh, I will just copy this, paste it here, the API key. यहाँ पे हम लिखते हैं P D F underscore files slash enter, and now you can see कि सिर्फ वर्जन को चेंज करने से हमारे पास एक पूरी फाइल जो है वो आ गई है। But still G P, GPT four turbo does not exist, so we need to change that one as well to text DaVinci, जो हमारा, अ, यहाँ पे एक हमने मॉडल चूज़ किया था, ठीक है। I can show you that model here, just a minute. हमने यहाँ पे control F G P T, so हमने जी पी टी फोर टर्बो यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। अगर हम यहाँ पे देखें तो लेट्स सी कि if we can actually change this model to any other model, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे कोई और मॉडल यूज़ करता हूँ which is given in my A P I, then probably it will be working fine. So मैं अगर यहाँ पे G P T three turbo use कर लेता हूँ और उनका डेप्रिकेटेड वर्जन जो है रिकमेंडेड रिप्लेसमेंट यहाँ पे इन्होंने दी हुई है। हम्म, हम यहाँ पे जाते हैं, ये रिकमेंडेड रिप्लेसमेंट इन्होंने दी है। So I am gonna use maybe, बल्कि मैं यहाँ पे पूछता हूँ इससे कि टेक्स्ट मॉडल्स, या मैं यहाँ पे लिखता हूँ दा विंची, लेट्स सी।
तो मॉडल्स में जाते हैं, G P T three turbo पे जाते हैं। ये हमारे पास मॉडल है, मैं इसको यूज़ करता हूँ। Let's try this. अगर ये उस वक्त एग्जिस्ट करता हुआ then it can help us. मैं यहाँ पे इसको मॉडल को लिख देता हूँ G P T, G P T four turbo को मैं रिप्लेस कर देता हूँ इससे। Let's try this. मैं इसको सेव करता हूँ। अब दोबारा से अपनी ऐप पे जाते हैं और मैं इसको ऑलवेज रीरन की तरफ क्लिक करता हूँ and hopefully this time it will be working fine. Yes, now it's working fine. कोई भी हमारे पास चीज़ नहीं। मैं यहाँ से पूछता हूँ सम समराइज द पेपर, तो आप कोई भी क्वेश्चन पूछेंगे it will try to answer you in a nice way. तो आप पूरी की पूरी पीडीएफ के साथ यहाँ पे गपशप कर सकते हैं and then, um, it will take some time क्योंकि सारी बात है पूरे का पूरा मॉडल जो है वो एनालाइज होगा। And here you can ask the question to specific PDF. मैं कोई भी पीडीएफ यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ, this app will work on that PDF और हमारे पास इस तरीके से इसके आंसर आना स्टार्ट हो जाएंगे। So this is how you have to work on the things. और ये हमारे पास एक ऐप है जो आस्क द पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स, उस पर आप चला सकते हैं अपनी मर्ज़ी से और मल्टीपल पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स आपके पास यहाँ पे आ जाते हैं। इस ऐप को मैं क्लोज़ करता हूँ, वापस जाते हैं यहाँ पे, यहाँ से मैं इसको क्लोज़ करता हूँ इस पूरी की पूरी ऐप को। यहाँ पे अब हम इसकी पिप रिक्वेस्ट फाइल बनाते हैं, ठीक है। तो पीडीएफ फाइल्स मैं यहीं पे रहने देता हूँ जस्ट फॉर योर एनालिसिस। और streamlit की जो हमारे पास, अ, सीक्रेट फाइल थी उसको मैंने रिमूव कर दिया। Now you have to create a toml file. So by the way यहाँ पे अब हम रिक्वेस्ट फाइल बनाते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सी डी थर्टीन ज़ीरो सेवन यहाँ पे जाके पिप रेक्स के नाम से हम कमांड रन करते हैं जो मैंने पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया हुआ है। तो हमारे पास ऑटोमेटिकली रिक्वायरमेंट्स की फाइल आ जाएगी। So this is the requirement file और ये हमारे पास different versions of all the things are available here, ठीक है, राइट। तो हमारे पास ये ऐप बन गई है, आप इसको डिप्लॉय कर सकते हैं directly on, uh, using Streamlit cloud. लेकिन इसके डिप्लॉय करने से पहले अब हम नेक्स्ट ऐप की तरफ जाते हैं। ये डिप्लॉयमेंट आप खुद भी कर सकेंगे बाद में। ये ऐप आपके पोर्टफोलियो के अंदर भी चार चांद लगा सकती है। अगर आप अपनी एपीआई की यूज़ करना चाहते हैं गो फॉर इट। अगर आप कोई और एपीआई की यूज़ करना चाहते हैं एंड यूज़र से पूछना चाहते हैं कि आप अपनी एपीआई की डालें, go for it as well. It's totally up to you. ये ऐप रिसर्चर्स के लिए बहुत अच्छी साबित हो सकती है। You don't need to ask for anyone else to have a chat PDF file. Either, uh, you do it by yourself और you can actually create this app by using the code I provided. ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। Uh, अगर आपने लाइक नहीं किया स्ट्रीम को, please go ahead and do it. थोड़ा सा एडवांस लेवल पे हम पढ़ रहे हैं, इसी वजह से ये थोड़ी सी सेलिब्रेशन आपके लिए बनती है। एरर्स को रिजॉल्व करने के तरीकाकार मैं जानबूझ के आपके सामने लेके आ रहा हूँ ताकि आप सीखें इससे, बजाय इसके कि मैं पूरा कोड दूँ और उस पर काम करने बैठ जाएँ, तो हमें थोड़ा सा दिमाग को भी हिलाना चाहिए। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको।